Priya Sharma and welcome to Azilite. आज के इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं intelligence के चैप्टर को, जिसमें आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे सबसे पहले intelligence, then intelligence quotient को, और उसके बाद में हम बहुत सी जो थ्योरीज हैं intelligence की उनमें से पहली दो थ्योरीज को, जिसको हम बोलते हैं मोनोफैक्टर थ्योरी या single factor theory. First theory है ये, इसको Alfred Binet ने दिया था, ठीक है। इसको हम सबसे पहले कवर करेंगे और सेकंड नंबर पर हम कवर करेंगे two factor theory को, या जिसको हम चार्ल्स स्पीयरमैन थ्योरी भी कहते हैं, जिसको कि चार्ल्स स्पीयरमैन ने दिया था। इन दोनों को आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। सो बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो को। अगर आपने इससे पिछली वीडियोस को नहीं देखा है और देखना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि हमारी चल रही है पेडागॉजी की कंप्लीट सीरीज़, और इससे पिछले वीडियोस को देखने के लिए उसका प्लेलिस्ट का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको उसका लिंक भी ग्रुप में दे दिया जाएगा। ओके, सो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले जो हमारे पास में पेडागॉजी में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली टर्म है वो है आईक्यू। आईक्यू की फुल फॉर्म होती है intelligence quotient. सबसे पहले बात करें intelligence की, जिसको कि हम बुद्धि कहते हैं, और कंप्लीट intelligence quotient को बोलते हैं बुद्धि लब्धि, यानी कि बुद्धि का मापन। तो सबसे पहले बात करें intelligence की, तो intelligence है क्या? intelligence जो है वो एबिलिटी है हमारी एक्वायर करने की और अप्लाई करने की, किसको? नॉलेज और हमारी स्किल्स को। ओके, सबसे पहले बात करें intelligence टर्म की, तो इसको लिया गया है इंटेलिजेंशिया और इंटेलिजियर जो वर्ड्स हैं इनसे जो है इस टर्म को डराइव किया गया है, जिसका मतलब होता है टू अंडरस्टैंड। अब बात करें intelligence की टर्म में कवर क्या-क्या होता है, तो सबसे पहले हम बता दें कि intelligence की टर्म जो होती है इसमें सारी चीज़ें कवर होती हैं, जिनमें से सबसे पहली है एडजस्टमेंट, ठीक है, यानी कि हमारा जैसा भी एनवायरनमेंट है, वर्क प्लेस है, हम वहाँ पर कितने अच्छे से एडजस्ट हो पाते हैं, ये डिपेंड करता है हमारी intelligence पर। दूसरा हमारी लर्निंग, हम किसी भी चीज़ को किस लेवल तक सीख पाते हैं और कितनी जल्दी ग्रेस्प करते हैं, वो भी डिपेंड करता है intelligence पर। इसके अलावा थर्ड वन, हमारी ability to carry out abstract reasoning, यानी कि हमारी अकेडमिक कैपेबिलिटीज़ कैसी हैं, ये भी डिपेंड करता है हमारी intelligence पर। अब बात करते हैं हमारे पास में इसके कुछ एक स्पेसिफिक फीचर्स के बारे में, ठीक है। तो इसमें intelligence में सारी चीज़ें कवर होती हैं, जैसे कि मैंने बताया आपको एडजस्टमेंट हो गई, लर्निंग हो गई, एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग हो गई, अकेडमिक्स हो गया, ये सारी चीज़ें हमारी intelligence पे कवर होती हैं। अगर इसकी कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर की बात करें तो सबसे पहली है ability to adapt, learn for daily life events and problem solving, यानी कि हमारी जो डेली लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं हम उनको किस तरीके से सॉल्व करते हैं, किस तरीके से उनके साथ डील करते हैं, उनको सॉल्व कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, पैनिक होते हैं या फिर किस तरीके से उनसे डील करते हैं। इसके अलावा हमारे सराउंडिंग में हम किस तरीके से अडेप्ट करते हैं, बाकियों के साथ किस तरीके के रिलेशंस हमारे हैं, हमारी लर्निंग कैपेबिलिटी कितनी है और कितनी फास्ट हम सीखते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो हमारे पास में intelligence के ऊपर डिपेंड करती हैं। उसके अलावा हमारे जो जनरल एक्सपीरियंसेस होती हैं लाइफ के, उनसे हम सीख पाते हैं या नहीं सीख पाते हैं, एक ही गलती को कितनी बार दोहराते हैं, क्रिएटिविटी हम में कितनी है, कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी हैं, इसके अलावा जजमेंट, कॉम्प्रिहेंशन, रीजनिंग, इसके अलावा लोगों को समझना, उनकी बातों को समझना, object and symbol like language, language के प्रति पकड़ और हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। ठीक है, तो इस तरीके से intelligence में हमारी सोशल, इमोशनल, हर तरीके की जो एक तरह का बैलेंस है वो सारी की सारी चीज़ें हमारी intelligence के ऊपर डिपेंड करती हैं। अब बात करते हैं हमारी सेकंड टर्म intelligence quotient की, जिसको हिंदी में बोलते हैं बुद्धि लब्धि। ठीक है, तो intelligence quotient जो है वो टर्म यूज़ की जाती है मेजरिंग, मेजर करने के लिए intelligence को, यानी कि इसको हिंदी में बोलते हैं बुद्धि लब्धि। और इसका जो सबसे पहले फॉर्मूला है वो दिया था स्टर्न ने 1912 में, और उस टाइम पे इसने जो मेंटल एज का फॉर्मूला दिया था वो था M A upon C A, यानी कि mental age upon chronological age. ठीक है, तो इसको जो है वो स्टर्न ने दिया था। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट जो मैं इससे रिलेटेड बता दूं, तो जो मेंटल एज टर्म है वो Alfred Binet ने सबसे पहली बार प्रोपाउंड की थी 1905 में। और मेंटल एज होती क्या है? मेंटल एज जो है वो हमारा इंटेलेक्चुअल लेवल दर्शाती है। ठीक है, कि हम जो है वो आ, हमारी रियल एज जो है वो कितनी भी हो सकती है, लेकिन हम मेंटली उस लेवल तक पहुँचे हैं या नहीं पहुँचे हैं, वो होती है हमारी मेंटल एज। हम किस लेवल का परफॉर्म कर पाते हैं, कौन सी एज का आ, जो हमें हमारा intelligence है वो दिखाती है मेंटल एज। इसके बाद बात करें क्रोनोलॉजिकल एज की, तो वो हमारी रियल एज है, यानी कि हमारे बर्थ के बाद में जितने ईयर्स हम आज तक जी चुके हैं उनका जो नंबर होता है, उनका जो काउंट होता है, उसको बोलते हैं क्रोनोलॉजिकल एज। ठीक है, इसके बाद में जो हमारे पास में टर्मन है उसने इसको स्टैंडर्डाइज किया और इस फॉर्मूले को नया नाम, नए तरीके से जो है वो दिया और जिसको हम आज भी फॉलो करते हैं। और ये फॉर्मूला है आईक्यू का, mental age upon chronological age into hundred, यानी कि इंटू हंड्रेड टर्मन ने दिया था 1916 में। ठीक है, सो फ्रेंड्स, इसके अलावा intelligence quotient को मेज़र करने के बाद में हमारे पास में जो भी रिजल्ट्स आते हैं वो इनमें से जिस भी हमारे लेवल में वेरी करते हैं उससे डिपेंड, उससे जो है डिटरमाइन किया जाता है कि हमारा कौन सा intelligence टाइप है। ओके, अगर हमारा intelligence quotient 0 से 24 के बीच में आता है तो इडियट, 25 से लेकर के 49 के बीच में इम्बेसाइल, 50 से लेकर के 69 के बीच में हम मोरोन, और 70 से लेकर के 79 आता है तो डल, 80 से लेकर के 89 आता है तो बिलो एवरेज, 90 से लेकर के 109 आता है तो नॉर्मल और एवरेज, 110 से 119 के बीच में अबव एवरेज, 120 से 129 के बीच में सुपीरियर, और 130 से 139 के बीच में वेरी सुपीरियर, और 140 और उससे अगर ऊपर चला जाए तो नियर जीनियस और जीनियस के टाइप में हम आते हैं।
सो ये जो आईक्यू टेबल है ये दिया था टर्मन ने ही, जिसने हमारा जो आईक्यू का स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मूला जिसको हम आज भी यूज़ करते हैं M A upon C A into hundred दिया था, उसी ने ये जो है वो टेबल भी दिया था। तो एग्ज़ाम में अक्सर ही पूछा जाता है कि इतनी जो है वो किसी बच्चे की जो है वो मेंटल एज है, इतनी क्रोनोलॉजिकल एज है, तो उसका जो है वो आईक्यू बताइए, या फिर आपके पास दे रखा होगा आईक्यू और आईक्यू के बेसिस पर आपने उसका intelligence टाइप बताना होता है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो है वो अक्सर ही टैट में या सी टैट में पूछे जाते हैं। सो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको याद रखिएगा। सो, अब मूव करते हैं हमारी intelligence quotient से रिलेटेड या intelligence से रिलेटेड जो हमारी सबसे पहली थ्योरी है, जिसको सिंगल फैक्टर थ्योरी या फिर मोनो फैक्टर थ्योरी के नाम से दिया जाना जाता है। इसको दिया है Alfred Binet ने। और Alfred Binet ने सिंगल फैक्टर में हमारे पास में एक सिंगल फैक्टर दिया था intelligence से जुड़ा हुआ, जिसको नाम दिया गया था जी फैक्टर। ठीक है, तो उसने इस थ्योरी में क्या कहा, उसने कहा कि जो जी फैक्टर है इसको कहा जाता है जनरल फैक्टर और जनरल intelligence कहा जाता है या जनरल एबिलिटी कहा जाता है। ओके, सो ये जो जनरल एबिलिटी, जनरल फैक्टर या जनरल intelligence है, ये क्या है? ये एक ऐसा फैक्टर है जो कि हमारे हर एक काम में जो है वो यूज़ होता है। यानी कि हम ना एक लेवल होता है हमारा सेट लेवल कि उतने लेवल तक का काम जो है हम कोई भी कर लेंगे। ठीक है, और तो ये जो है वो जी फैक्टर जो है वो कॉमन फैक्टर है जो कि हमारे हर एक काम में हमारा एक लेवल होता है कि हम इतना काम तो कर ही लेंगे। ठीक है, सो उतना हम परफेक्शन अचीव कर पाते हैं हर एक काम में, ऐसा जो है वो हमारे पास में Alfred Binet ने कहा था। इसके अलावा उन्होंने कहा था कि जो व्यक्ति एक काम में परफेक्ट होता है वो हर एक काम को जो है वो उतना ही परफेक्शन के साथ कर पाता है। ठीक है, तो इसके लिए उनका बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ था और उनकी इस थ्योरी में से जी फैक्टर का मतलब है जनरल फैक्टर, जनरल intelligence और जनरल एबिलिटी। ठीक है, तो ये जो है वो फर्स्ट intelligence टेस्ट करने वाले जो है Alfred Binet थे, इन्होंने पहली बार टेस्ट किया था और इस टेस्ट के अंदर उन्होंने जो है वो मेंटल एज के हिसाब से कुछ एक टेस्ट को कंडक्ट किया था, जिसमें से एज ग्रुप था पाँच से लेकर के तेरह साल तक के बच्चों के लिए, और उनको मेंटल टास्क दिए गए थे और उसके बेसिस पर उन्होंने जो है वो उनका intelligence टाइप जो है वो बताया था। ठीक है, तो according to his theory, unifactor theory of intelligence, we all have common sense और general factor of intelligence to apply in every task, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। अब मूव करते हैं हमारी सेकंड थ्योरी पर, जिसका नाम है चार्ल्स स्पीयरमैन थ्योरी या two factor theory of intelligence को। ये दिया था 1904 में चार्ल्स स्पीयरमैन ने। ठीक है, अब ऊपर हमने एक फैक्टर पढ़ा, अब चार्ल्स स्पीयरमैन ने दो फैक्टर दे दिए। ठीक है, उनमें से जो पहला फैक्टर था वो था जी फैक्टर और दूसरा फैक्टर था एस फैक्टर।
ठीक है, तो अगर हम बात करें जी फैक्टर की, तो जी फैक्टर को तो आप सभी जानते हैं कि जनरल फैक्टर, ठीक है, यानी कि जनरल लेवल ऑफ intelligence, जो कि हमारे हर एक काम में जो है वो हमारा एक लेवल होता है, सेट लेवल। और एस फैक्टर का मतलब है स्पेसिफिक फैक्टर या स्पेसिफिक एबिलिटी, ठीक है, यानी कि हम कुछ एक लेवल तक जो है वो सारे काम कर लेते हैं, लेकिन कुछ एक हमारी विशिष्ट ताएँ भी होती हैं, ठीक है, जैसे कि हमारे में कोई स्पेसिफिक एबिलिटी होगी जिसमें कि हम बहुत ही परफेक्ट होंगे। फॉर एग्जाम्पल के लिए लता जो हमारे पास में लता मंगेशकर है, उनको जो है वो सिंगर की, सिंगिंग की क्वीन माना जाता है, ठीक है, तो उसी तरीके से उनकी उस फील्ड में जो है वो परफेक्शन है। इसी के अलावा अगर हम स्पोर्ट्स की बात करें तो हम अपनी बात कर लें तो जैसे कि मैं स्पोर्ट्स में बहुत अच्छी हूँ, मैं हर एक स्पोर्ट को एक जनरल लेवल तक जो है वो कवर कर लेती हूँ, ठीक है। लेकिन उसी के प्लेस पर अगर हम बात करें सचिन तेंदुलकर की, तो सचिन तेंदुलकर जी को क्रिकेट के लिए जाना जाता है, वो क्रिकेट में स्पेसिफिक और स्पेशल एबिलिटीज़ रखते हैं। एम एस धोनी क्रिकेट में जो है वो स्पेशल एबिलिटीज़ रखते हैं। ठीक इसी तरीके से हमारे पास में पलक मुच्छल और श्रेया घोषाल जो है वो सिंगिंग की फील्ड में जो है वो स्पेशल एबिलिटीज़ को रखते हैं, ठीक है। तो एस फैक्टर जो है वो हमारी स्पेशल एबिलिटी है जिसकी वजह से हम जाने जाते हैं या जो हमारी मुख्य खूबी होती है। तो इस तरीके से उसने दो फैक्टर्स दिए थे, S factor and G factor. और एक बात बताती हूँ जो कि जनरल फैक्टर और स्पेसिफिक फैक्टर से रिलेटेड है। तो जनरल एबिलिटी जो है वो हमारे पास में इन्नेट होती है, यानी कि बाय बर्थ ही हमारे अंदर आती है, ओके, हेरिडिटरी होती है, हम इसको चेंज नहीं कर सकते हैं। जबकि जो स्पेसिफिक एबिलिटी है या एस फैक्टर है, इसको हम चेंज कर सकते हैं प्रैक्टिस के साथ में और ट्रेनिंग के साथ में, और इम्प्रूव कर सकते हैं और उसमें जो है वो परफेक्शन को हासिल कर सकते हैं। ओके, जी फैक्टर जो है वो हमारा मल्टीपल टास्क में यूज़ होता है, इसीलिए जी फैक्टर को उन्होंने ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। उन्होंने कहा कि जी फैक्टर जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एस फैक्टर से, क्योंकि जी फैक्टर में मल्टीपल एबिलिटीज़ आती हैं, जबकि एस फैक्टर में हमारी कोई स्पेसिफिक एबिलिटी ही होती है, ठीक है। अगर किसी इंसान में जी फैक्टर की कमी है तो उसमें एस फैक्टर जो है वो फुली डेवलप नहीं हो सकता है, ऐसा भी हमारे पास में चार्ल्स स्पीयरमैन ने कहा है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि एस फैक्टर यानी कि किसी में स्पेसिफिक एबिलिटी किसी स्पेशल फील्ड में अगर बहुत ज़्यादा अच्छी है तो ज़रूरी नहीं है कि वो बाकी के कामों में भी उतना ही परफेक्ट होगा, बाकी के कामों में उसकी परफेक्शन जो है वो वेरी कर सकती है, ऐसा चार्ल्स स्पीयरमैन ने। ओके, सो इस तरीके से हमने intelligence से जुड़ी दो इंपॉर्टेंट थ्योरीज को कर लिया है कवर, जिनमें कि सबसे पहली थी सिंगल फैक्टर थ्योरी या मोनो फैक्टर थ्योरी, या जिसको हम बोलते हैं हमारे पास में unifactor theory, जिसको दिया था Alfred Binet ने, और उसने इसमें फैक्टर दिया था जी फैक्टर, जो कि सारे के सारे हमारे टास्क में एक जनरल एबिलिटी हमारी होती है, इननेट होती है, बाय बर्थ होती है, जिसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं।
उसके बाद में दूसरी थ्योरी थी चार्ल्स स्पीयरमैन की थ्योरी, जिसको हम two factor theory of intelligence के नाम से जानते हैं, और उसमें उन्होंने जो दो फैक्टर दिए थे वो थे G factor and S factor, यानी कि जनरल एबिलिटी और जनरल फैक्टर और स्पेशल एबिलिटी और स्पेशल फैक्टर, जिसमें से जनरल फैक्टर जो है वो यूज़ होता है हमारे सारे के सारे टास्क में, जबकि एस फैक्टर जो है वो हमारी पर्सनैलिटी का एक मेन फीचर या स्पेसिफिक एबिलिटी होती है जिसकी वजह से हम जाने जाते हैं। इसके एग्जाम्पल्स हमने किए बहुत अच्छे से, ठीक है। तो अब मूव करते हैं हम क्वेश्चंस के ऊपर। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है which of the following is the true statement in reference to intelligence. ठीक है, तो आपने इनमें से बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है इन रेफरेंस टू intelligence. तो सबसे पहला है intelligence is the ability to learn, दूसरा है intelligence is the ability to adjust, तीसरा है intelligence is the ability to of abstract reasoning. तो हमने शुरू में एक मॉडल जैसा किया था, उसमें हमने किया था कि intelligence is the ability to learn, adjust and abstract reasoning. तो इसमें हमारी तीनों की तीनों ऑप्शंस जो है वो करेक्ट हैं, ठीक है। तो intelligence जो है वो डिटरमाइन करती है हमारी तीनों चीज़ों को, और इन तीनों के ऊपर हमारी intelligence का फ़र्क पड़ता है। तो इसका डी ऑप्शन जो है वो हमारे पास में करेक्ट है, जिसका जिसमें ये तीनों के तीनों कवर होते हैं, that intelligence is the ability to learn and intelligence is the ability to adjust, intelligence is the ability of abstract reasoning. So चलिए अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the term G factor given by Spearman refers to. तो आपने इसमें बताना है कि हमारे पास में जो जी फैक्टर है जिसको कि चार्ल्स स्पीयरमैन ने दिया है, इसका मतलब क्या है। तो मैंने आपको अभी अभी बताया था जी फैक्टर के तीन मीनिंग बताए थे, देखते हैं आपको कितना याद रहता है। आप गेस करिए, तब तक मैं इसका आंसर भी दूंगी। तो इन्होंने जो ऑप्शंस दिए हैं वो है सबसे पहला जनरल एबिलिटीज़, दूसरा है ग्रुप फैक्टर्स, तीसरा है जनरेशन फैक्टर्स और चौथा है जनरल स्ट्रेंथ्स। आई होप आपने अभी तक गेस कर लिया होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जनरल एबिलिटीज़। तो मैंने आपको बताया कि जी फैक्टर का मतलब है जनरल फैक्टर, जनरल एबिलिटीज़ या जनरल intelligence, जो कि हमारे सारे के सारे टास्क में हमारा जो मिनिमम लेवल है वो डिसाइड करता है, यानी कि उतना हमारा लेवल हम अचीव कर ही पाते हैं। चलिए अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सो, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है who developed the first intelligence test. किसने जो है पहला intelligence टेस्ट जो है वो डेवलप किया था। ऑप्शंस हैं आपके पास में Robert Sternberg, David Wechsler, Charles Edward Spearman और Alfred Binet. ठीक है, तो आपने आज की जो थ्योरी है, जो दो थ्योरीज कवर की उनमें और साथ में जितना भी हमने intelligence का चैप्टर पढ़ा उनमें दो ही नाम आए। सबसे पहला था चार्ल्स स्पीयरमैन यानी कि चार्ल्स एडवर्ड स्पीयरमैन और Alfred Binet. तो आपको गेस करना है, ठीक है, आप फटाफट से गेस कीजिए, मैं आपको आंसर बताती हूँ।
सो, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हमारे पास में Alfred Binet. ठीक है, तो हमने अभी अभी किया जो Alfred Binet है उन्होंने पहला टेस्ट जो है वो डेवलप किया था और उन्होंने ही सिंगल फैक्टर थ्योरी दी थी। उन्होंने पाँच से लेकर के तेरह साल के जो बच्चे थे उनके ऊपर टेस्ट किया था, उनको कुछ एक मेंटल टास्क दिए थे उन्नीस सौ पाँच में और उन्होंने टर्म एमबी का कॉन्सेप्ट भी दिया था, यानी कि मेंटल एज का कॉन्सेप्ट भी दिया था, जिसका हमने मीनिंग भी किया कि मेंटल एज क्या होता है, वो एक्सप्रेस करती है कि हम इंटेलेक्चुअली किस लेवल का, किस एज का परफॉर्मेंस जो है वो दे पाते हैं। सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है intelligence is, intelligence is और ऑप्शंस हैं a specific ability, a set of capabilities, a singular and generic concepts, the ability to imitate others. Okay, so आपने अभी भी पढ़ा कि intelligence में क्या क्या चीज़ें कवर होती हैं। intelligence के हमने दो फैक्टर्स भी किए, तो आपको गेस करना है कि इनमें से कौन सा जो है वो करेक्ट आंसर है। सो, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अ सेट ऑफ कैपेबिलिटीज़। ठीक है, तो स्पेसिफिक एबिलिटी में तो हमारे पास में सिर्फ और सिर्फ एस फैक्टर आता है, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ एक ही स्पेसिफिक एबिलिटी को नहीं रखते हैं, हम सेट ऑफ कैपेबिलिटीज़ को रखते हैं जिनमें से कुछ जो कैपेबिलिटीज़ हैं या एबिलिटीज़ हैं वो स्पेसिफिक हो सकती हैं। ठीक है, यानी कि जो एक व्यक्ति है अगर वो एक अच्छा संगीतकार है तो उसी टाइम पर वो कुछ एक लेवल तक जो है वो अच्छा खाना बनाने वाला भी हो सकता है, अच्छा एकेडमिक्स में भी हो सकता है, स्पोर्ट्स में भी हो सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे पास में a set of capabilities intelligence के अंदर जो है वो कवर होता है, लेकिन उन सेट ऑफ कैपेबिलिटीज़ में से कुछ हमारी स्पेसिफिक एबिलिटीज़ भी हो सकती हैं। ठीक है।